नमस्कार, जय जोहार, मैं कोमल साहू स्वागत करता हूं आप सभी का Competition Community के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म, जहां पर आज हमारे चर्चा का, हमारे मंथन का एक विषय है जिसे हम बोल रहे हैं क्या, छत्तीसगढ़ में पंचायती राज। अगर बात करें छत्तीसगढ़ में पंचायती राज का, तो आप छत्तीसगढ़ में cgpsc का कोई भी एग्जाम देख लो, चाहे आप छत्तीसगढ़ Vyapam का एग्जाम देख लो, आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ से दो तीन प्रश्न हमेशा हर एग्जाम में आते हैं। लेकिन एक जो पेपर में जब भी प्रश्न आता है उसमें डायरेक्ट को पिन पॉइंटेड नहीं पूछता, आपको कूट में देता है और वो कूट आपको एकदम गदगद ले कूट देता है। वो ऐसे कूटता है कि आप ऐसे कूटाते हो कि आप आपके लिए कुछ नहीं रह जाता। तो अपन एक काम करेंगे, <coughs> कोशिश करेंगे कि चीज़ों में एकदम बेहतर अंडरस्टैंडिंग बनाए। चूंकि आप देखोगे कि आपके लिए जो पंचायती राज है, पंचायती राज अधिकतर जो शहरी क्षेत्र से जो स्टूडेंट हैं उनके लिए समस्या का एक बहुत बड़ा कारण है। क्योंकि जो ग्रामीण अंचल में जो लोग रहते हैं वो आपके लिए ग्राम पंचायत, ग्राम सभा, उसके साथ आपके लिए जनपद पंचायत, जिला पंचायत, ये सब में उनका खुद का पार्टिसिपेशन रहता है, उनका खुद का सहभागिता रहता है, इसलिए वो चीज़ों को समझ पाते हैं। <coughs> लेकिन होता क्या है, जो शहरी अंचल में बच्चे रहते हैं वो कभी ना ग्राम पंचायत देखे रहते हैं। ग्राम पंचायत मतलब उनको गांव लगता है, जबकि गांव अलग होता है, ग्राम पंचायत अलग होता है और ग्राम सभा अलग होता है। तो भाई जब आप उस चीज़ को देखे ही नहीं रहोगे तो उसको समझोगे कैसे? तो अपन कोशिश करेंगे कि चीज़ों को एकदम बेहतर ढंग से क्या कर सके, समझ सके। क्लियर जी? उसके बाद ही तो अपन प्रश्नों को बना सकते हैं, ये सब चीज़ें होती है ना। तो अपन एक कोशिश करेंगे कि पहले एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग बैठाएंगे, फिर अपन क्वेश्चंस के लिए चलेंगे। क्लियर जी? यहाँ तक आपके लिए समझ आया? अगर आप ये वीडियो पहली बार देखे होंगे तो इससे पहले भी मैंने पूरे छत्तीसगढ़ का इतिहास, छत्तीसगढ़ के इतिहास का आपके लिए प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास, मध्य छत्तीसगढ़ का इतिहास, साथ में आपको आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास, पूरे छत्तीसगढ़ का कला एवं संस्कृति, छत्तीसगढ़ में जनजातियां तथा छत्तीसगढ़ में भूगोल, सबके ऊपर एक परिचर्चा किया था। तो अगर आप इस वीडियो को देखना चाहोगे और पहले के वीडियो को देखना चाहते हो तो हमारे यूट्यूब को सब्सक्राइब करें और उसमें जो पुराने वीडियो हैं उसमें आप जाके छत्तीसगढ़ का अगर कोई भी एग्जाम होता है जिसमें छत्तीसगढ़ पूछा जाता है तो उस सभी, उन सभी पेपरों से संबंधित <coughs> आपको वीडियो आसानी से क्या हो जाएंगे, अवेलेबल हो जाएंगे, उपलब्ध हो जाएंगे। क्लियर जी? तो आगे चलते हैं, श्री गणेश करते हैं आज के इस वीडियो का। देखिए पहला सवाल क्या, अच्छा <coughs> पहला सवाल स्टार्ट करने के लिए, प्रारंभ करने के पहले आप ये इमेज देखो, इसमें दिखाई दे रहा है कि एक जन आदमी है और इसको घेर के सब कोई खड़े हुए। इसका मतलब क्या बोल रहा है, ये मांग रहे होंगे कि हम हमूल दारू दे, हमूल राशन कार्ड दे, हमूल चाउर दे, हमूल दार दे, हमूल सांटी दे।
हमूल साड़ी दे। इलेक्शन मतलब यही तो समझ आता है ना, इलेक्शन मतलब होता है गांव में त्योहार। देखना जब इलेक्शन आने वाला रहता है, एक महीना जितने जन आदमी लोग राइट रहते हैं ना, उनके राइट होने की व्यवस्था हो जाता है। ये चीज है आपके लिए क्या छत्तीसगढ़ में पंचायती राज। हमारे लिए चुनाव का बिल्कुल मतलब ही अलग होता है, लेकिन भाई पेपर में पढ़ना है उसके लिए पूरा चुनाव अलग होता है, लेकिन बेसिक तो वही है। आप जब उस चीज़ों को देखे रहोगे, जाने रहोगे, तभी तो पेपर में बना पाओगे क्या। तो देखिए एक आदमी <coughs> यहाँ पे बैठा हुआ है, इसको घेर के लोग खड़े हुए। तो जैसे आपके पास क्या होता है, टीम में कैप्टन होता है, वो कैप्टन डिसाइड करता है कि कौन चीज को क्या करना है, बाकी सब क्या होते हैं उसके सहयोगी होते हैं। सेम टू सेम चलता है आपके लिए क्या, ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला पंचायत। तो इन सभी चीजों के ऊपर इनकी संरचना कैसी होती है, इसका इलेक्शन कैसे होता है, इसका मुख्य आपके लिए नोडल अधिकारी कौन होता है, सभी चीजों के ऊपर चर्चा किया जाएगा। क्लियर जी? तो चलिए बढ़ते हैं पहले प्रश्न के लिए। पहला प्रश्न आपको क्या पूछ रहा है, सबसे पहले संविधान के किस अनुच्छेद में भारत में राज्य को ग्राम पंचायत की स्थापना का निर्देश दिया गया है। देखिए भाई, गांधी जी ये मानते थे कि जो एक्चुअल भारत है, जो आपका वास्तविक भारत है, वो गांव में क्या करता है, निवास करता है। लेकिन जो गांव पे जो निवास करते थे तो पहले देखा जाता था कि उनके पास खुद की शक्तियां नहीं होती थी, उनके बहुत शोषण किया जाता था। तो वो चाहते थे कि ग्राम पंचायत की क्या हो, स्थापना हो। तो आप देखोगे संविधान का जो आपके लिए भाग नंबर कौन सा है, आप ये मेरे कमेंट करके बताइए। पूछता है छत्तीसगढ़, तो उसमें जो राज्य के नीति निदेशक तत्व है उसमें आपको <coughs> अनुच्छेद नंबर 40 में स्थान दिया गया है, किसको, ग्राम पंचायतों की स्थापना के लिए। तो आपके लिए आंसर हो गया ये। ये सब प्रश्न आपको बार बार हर पेपर में दिखाई देता है, रिपीटेडली आपको हर बार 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 पुनरावृत्ति होगी, तो आपको याद रखना है कौन सा अनुच्छेद 40, इसी में लिखा है कि राज्य द्वारा ग्राम पंचायतों की स्थापना का प्रावधान, उसका उल्लेख आपको मिलता है किसमें, अनुच्छेद 40 में। क्लियर जी? आ, आपके लिए ये तीनों अनुच्छेद भी क्या है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अनुच्छेद 243 या आर्टिकल नंबर 243 ए, यहां से आपको पूछेगा ग्राम सभा, ये है भाई ग्राम सभा के बारे में अगर उल्लेख मिलता है, प्रावधान मिलता है, प्रोविजन मिलता है, तो वो आपको किस में मिलता है, आर्टिकल नंबर 243 ए। आपको बोल रहा है आर्टिकल नंबर 243 बी, ये बोलता है पंचायतों के गठन के बारे में।
आप बात करते हैं किसका, अनुच्छेद या आर्टिकल नंबर 243 सी, ये जो है आपके पंचायतों के संरचना के बारे में बात करता है। ये आपको जो चारों आर्टिकल है ये पूछे गए हैं भाई, आपको याद रखना। जब भी अगर ग्राम सभा की बात करेगा तो ग्राम सभा किसमें आता है, 243 है। जब भी बात करेगा वो किसका, 243 ग्राम पंचायतों के गठन के बारे में बात करेगा। आपको याद रखना है 243 <coughs> सॉरी 243 सी पंचायतों की संरचना के बारे में। ये जो चारों प्रश्न हैं आपको पूछे गए थे, तो आपको ये तो याद करना है, उसके साथ ही तीनों आपके लिए जो ऑप्शन है उन सबको भी लेते लेते चलना है। क्लियर जी, आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न के लिए चलते हैं हम लोग। अगला प्रश्न क्या लिखा है, भारत के संविधान का तिहत्तरवां संविधान संशोधन। आपको पहले तो ये संविधान संशोधन इंपॉर्टेंट है। संविधान संशोधन अधिनियम निम्नलिखित में से भारत के संविधान में कौन सा भाग अंतर्क्षेपित करता है या फिर जोड़ा गया है या बताता है, प्रावधान करता है, वही चीज की बात कर रहा है, तो वो है हमारे लिए कौन सा, नौवां भाग। <coughs> जब आपके लिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ तो संविधान में नौवां भाग जोड़ा गया। ये, ये बात करता है किसके लिए, पंचायती राज व्यवस्था। पंचायती राज व्यवस्था इन द सेंस क्या बोल रहा है, जो आपके लिए क्या होता है जी, ग्रामीण प्रशासन। सीधा सीधा क्या बोल सकता हूं मैं, ग्रामीण प्रशासन। ग्रामीण <clears throat> प्रशासन का उल्लेख करता है। ग्रामीण प्रशासन या पंचायती राज व्यवस्था, इसका कहने का मतलब क्या है आपके लिए, जिला पंचायत, आपके लिए जनपद पंचायत, उसके बाद करता है वो ग्राम पंचायत। क्लियर जी। इसके बाद हुआ आपके लिए कौन सा, ये तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हो गया था, चौहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ भाई। संविधान संशोधन, इसमें फिर एक नया चीज आया आपके लिए, नौ ए जोड़ा गया। ठीक है जी, संविधान का ये तो भाग नौवां हो गया, नौ ए जोड़ा गया। इसमें आपके लिए क्या था, ग्रामीण प्रशासन था, तो इसमें नगरीय प्रशासन का उल्लेख मिलता है। नगरीय प्रशासन, अब ये नगरीय प्रशासन क्या होता है आपके लिए, तीन चीज होता है जी, आप जान रहे हो। एक तो होता है आपके लिए ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत में लोग अगर बढ़ जाते हैं तब कहाँ जाते हैं आपके लिए, नगर पंचायत में। तो नगर पंचायत से भी अगर लोग ज्यादा हो गए तब वो किस में चले जाते हैं जी, नगर पालिका परिषद। आप सिर्फ नगर पालिका अपन बोलचाल के भाषा में क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। उसके बाद आता है नगर पालिक निगम, लेकिन हम लोग क्या बोलते हैं, डायरेक्ट नगर निगम। ठीक है जी, लेकिन जब अधिनियम में पढ़ोगे तो वो नगर निगम नहीं बोलता, वो बोलता है नगर पालिक निगम, नगर पालिका को नगर पालिका परिषद, और आपको याद रखना है क्या, नगर पंचायत। क्लियर जी। अब देखिए <coughs> ये डिफाइन कैसे होता है कि कौन ग्राम पंचायत है करके, ठीक है, इसके ऊपर भी एक चर्चा करेंगे, लेकिन अभी मैं कुछ चीजों को आपको यहीं बता देता हूं अगर अपन पढ़ रहे हैं। क्लियर जी? देखिए, नहीं नहीं, एक काम करते हैं, इसके लिए एक सेपरेट अपन क्या करते हैं, स्लाइड लेंगे, उसमें अच्छे से समझेंगे। क्लियर जी? अगले प्रश्न के लिए चलते हैं अपन। देखिए क्या बोल रहा है, <clears throat> छत्तीसगढ़ पंचायती राज अधिनियम में कितनी धाराएं, अध्याय एवं अनुसूचियां हैं। जब आपको ऐसे क्या रहेंगे, थोड़े से क्रिटिकल टाइप की चीजें आती ना, तो आपका दिमाग इधर उधर हो जाता है। एकदम आसान है भाई, बिकट आसान है। आपको याद रखना धाराएं, धाराएं कितना है तो आपको याद रखना एक दो तीन, एकदम आसान है। <clears throat> उसके बाद क्या बोला है, अनुसूची, तो अनुसूची है कितना, चार। आपको याद रखना अध्याय, अध्याय है आपके लिए कितना, पांच, और पांच के पहले एक को और लिख देना। तो आपके लिए याद रखना 132 आपके लिए क्या है, धाराएं हैं। आपके लिए चार क्या है भाई, अनुसूची है। और आपको याद रखना एक और पांच ये आपके लिए क्या है, अध्याय है। अब हमारे प्रश्न में हमको खोजना है कि 132 या वन टू सॉरी वन टू थ्री आपके लिए धाराएं किस में है, और वन टू थ्री और थ्री के बाद क्या था, फोर, फोर क्या है आपके पास, अनुसूची। उसके बाद फोर के बाद याद रखना क्या, पाँच, तो पाँच क्या है, पंद्रह आपके लिए क्या है, अध्याय। तो देखिए भाई एक सौ बत्तीस <clears throat> धाराएं, पंद्रह अध्याय और चार अनुसूची आपको मिलता है किसमें, इसमें। क्लियर जी? तो ये था आपके लिए क्या, प्रश्न का सही सही जवाब। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला हमको चलना है। अब क्या बोल रहा है, निम्न में से कौन सा निगमित निकाय या कारपोरेट बॉडी है। निगमित निकाय या कॉर्पोरेट बॉडी को पहले आपको समझना पड़ेगा। क्या होता है, जैसे हम लोग पिक्चर में देखते हैं ना कि क्या है जी, कारपोरेट है करके। कारपोरेट का मतलब क्या होता है, आप ये चीज मेरे को बताइए, क्या होता है कारपोरेट का मतलब। कारपोरेट का मतलब होता है कि वो सभी चीजें जो कभी रुकती नहीं है उसको बोला जाता है क्या, कारपोरेट। मतलब निरंतर अगर कोई भी चीज प्रगति में रहेगा, गतिशील रहेगा, वो कभी रुकेगा नहीं, कभी थमेगा नहीं, तब उसको बोला जाता है क्या, कारपोरेट। अभी हम लोग क्या देखे थे, तो यहाँ तरवा संविधान संशोधन या कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, और उसी के बाद देखे थे कौन सा, चौहत्तर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट या चौहत्तरवा संविधान संशोधन। तो इसमें क्या किया गया, जो आपके लिए <clears throat> ग्रामीण प्रशासन, ग्रामीण प्रशासन का क्या मिलता है इसमें, उल्लेख मिलता है। उसके बाद इसमें चौहत्तरवा संविधान संशोधन में जब नाइन ए जोड़ा गया, ये किसकी बात करता है, शहरी प्रशासन की। अरे यस और नो, तो इसमें क्या क्या आता है जी ग्रामीण प्रशासन में आपके लिए, जिला पंचायत, अभी बताए थे क्या आपको। उसके बाद क्या आता है आपके लिए, जनपद पंचायत। फिर बात करता है वो किसका, ग्राम पंचायत।
अब देखिए ये होता कहाँ पे है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। <clears throat> जिला पंचायत प्रत्येक जिला में एक होता है, जिला स्तर पर प्रत्येक जिला। अगर अभी छत्तीसगढ़ में आपके पास कितना है, 28 क्या है जी, जिला है, तो आपके लिए जिला पंचायत की संख्या आपके पास कितनी होगी, 28। समझे। दूसरी बात कर रहा है वो जनपद पंचायत का, तो ये जनपद पंचायत क्या होता है, विकास खंड, या उसी को बोलते हैं हम लोग क्या, ब्लॉक। तो ये विकास खंड स्तर पे होता है। यहाँ हमारे पास विकास खंड की संख्या कितनी है, 146। तो आप देखोगे छत्तीसगढ़ में जनपद पंचायत की संख्या आपके पास कितना है, 146। देखते हैं ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत का आपको दो डेटा मिलेगा भाई। <coughs> एक अभी करंट डाटा देखोगे तो आपके लिए क्या है, 11,664 आपको क्या मिलेंगे, ग्राम पंचायत, रिसेंट डेटा के अकॉर्डिंग है। क्लियर जी। लेकिन आप अगर देखोगे जनगणना 2011 के अनुसार, तो जनगणना 2011 के अनुसार देखोगे या पुराने बुक्स में देखोगे तब आपको दिखाएगा क्या, 10,971। आप देखिए आपके दिमाग में एक नया चीज आ रहा होगा कि सर ग्राम पंचायत केवल इतने कैसे हो सकते हैं। अब आपको एक नया चीज बता रहा हूं। एक होता है गांव, दूसरा होता है ग्राम पंचायत और तीसरा होता है आपके पास ग्राम सभा। ये सब अलग-अलग चीजें हैं भाई, आप समझिए। अगर ग्रामीण अंचल के हैं तो आपको समझ आएगा, लेकिन आप शहरी अंचल के हैं तो आपको समझ नहीं आएगा। लेकिन पेपर में अगर आपको ये ग्राम सभा और ग्राम पंचायत नहीं समझ आता ना, और ये गांव का मीनिंग समझ नहीं आता, तो जब कूट में आपको प्रश्न पूछेगा ना तो आप कूटा जाओगे, आप मान लो, पहले से बता दे रहा हूँ भैया। क्लियर? तो आपको चलना है आगे। <coughs> देखिए सबसे पहले गांव क्या होता है, गांव के लिए आपको सिर्फ दो चीज चाहिए। एक आपके लिए क्या चाहिए, <coughs> भौगोलिक सीमा चाहिए, मतलब आपके गांव का एक सीमा रहेगा। दूसरा उसमें क्या चाहिए आपको, जनसंख्या चाहिए, बस आदमी चाहिए। अगर ये दोनों कोई रहेंगे तो अभी उसे क्या बोल देंगे, सीधा सीधा सोझे सोझे गांव बोल देंगे, बोल देंगे ना। लेकिन अब इसी दोनों में आप प्रशासन को जोड़ दिए, मतलब कोई आदमी रहेगा जो इसको क्या करेगा, शासन करेगा। अब वो शासन करने वाला कोई भी हो सकता है, सरपंच हो सकता है, पंच आता है इसी में, आप इसी में देखे होंगे उप सरपंच।
अब ये तीनों को क्या करते हैं, ये तो चुना जाता है ना जनता के द्वारा। अरे यस और नो, उप सरपंच को नहीं चुनते भाई हम लोग, लेकिन पंच और सरपंच को चुनते हैं ना। लेकिन आपके पास होता है कौन, ग्राम पंचायत सचिव। सुने हैं ना जी, ग्राम पंचायत सचिव कौन होता है करके। आप जब भी कार्ड बनवाने जाओगे तो आपको चढ़ावा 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 चढ़ाना पड़ता है इसी सचिव के पास और इसी सरपंच के पास। तो आपको पता है ना आशीर्वाद कैसे बरसता है, कृपा कैसे आता है, ये दोनों जो आप प्रसाद चढ़ाते हो तभी तो आता है क्या। तो आपको याद रखना है क्या, <clears throat> ग्राम पंचायत ये भौगोलिक सीमा और जनसंख्या में जब प्रशासन को ऐड कर देंगे तो उसी को बोलेंगे क्या, ग्राम पंचायत। तो ग्राम पंचायत होने के लिए आपके क्या चाहिए, कम से कम दस वार्ड चाहिए भैया। अब आपका दिमाग थोड़ा समझ आएगा कि सर ये वार्ड क्या होता है। अब देखिए, ये मिनिमम आपको दस वार्ड होने चाहिए और मैक्सिमम आपके पास कितने वार्ड होते हैं, बीस वार्ड होते हैं। तो आपको ये समझना पड़ेगा सबसे पहले वार्ड क्या चीज होता है। ये जो वार्ड होता है ये आपके लिए निर्वाचन है भैया, आपके लिए क्या है, निर्वाचन क्षेत्र है। ऐसे मान के चलो कि जितना वार्ड रहेगा वहां से एक आदमी चुन के आता है। जैसे आप शहर में रह रहे हो चाहे गांव में रह रहे हो, अगर आप गांव में रहते हो तो आप किसी न किसी एक वार्ड में आते होगे जहां से आप अपने पंच को चुनते हो, चुनते हो कि नहीं चुनते का। तो गांव में मिनिमम दस वार्ड रहेगा। <clears throat> अब एक वार्ड में कम से कम सौ मतदाता होते हैं। मतदाता मतलब बोल रहा है वोटर को, मतलब अगर एक जन पंच चुना रहा है भाई तो एक पंच कम से कम सौ वोटर को अपने साथ लेके चल रहा है, ऐसा बात कर रहा है। अब आपको ये समझ आना चाहिए कि सर वोटर और नॉर्मल लोगों में फर्क क्या होता है, डिफरेंस क्या होता है, ये चीज़ समझना है। जैसे आप अपने गांव में रह रहे हो, आपके गांव में तीन हजार लोग रहते हैं। कितने लोग रहते हैं, तीन। ये जनसंख्या है, कुल जनसंख्या। लेकिन क्या सबके सब वोट करते हैं क्या? मान लो इसमें पंद्रह सौ लोग वो वोट करते हैं, पंद्रह सौ ये समझो एटीन प्लस है। अब एटीन प्लस है मतलब वो क्या है, मतदाता सूची में नाम आ सकता है, लेकिन सबका नाम नहीं आता। क्लियर जी? इसलिए कई लोग तो खुद ही जोड़वाए नहीं रहते और कई बार सरकार से ऊपर से कटिंग होकर नाम आ जाता है। आप बढ़िया जाके वोटर आईडी बनवा के आ जाओगे, उधर से जब वोटर आईडी का नाम आता है तब मारी मुहर लगाई ठप्पा। आप इधर से बढ़िया सब चीज को अपने साइड से कर दोगे ओके, उधर ही से नाम नहीं आता। जय माता दी। आप अगर थोड़ा बहुत सोचे होगे कि इस बार मैं इलेक्शन में क्या वोट दे के पैसा वैसा कमा लूंगा, आपदम अवसर कर लूंगा, आप खुद आपदम निपट जाते हो, तो ऐसा हो जाता है ना हमारे साथ। अब मान के चलो इसमें सौ लोग का नाम नहीं आया, अट्ठारह साल से ज़्यादा तो हो गए हैं लेकिन वोटर आईडी में नाम नहीं जुड़ा है, हमारे पास बच गए कितना, चौदह सौ लोग।
<clears throat> अब मैं बात कर रहा हूं कि एक पंच का, तो भाई अगर एक पंच कितने सौ लोगों को ले रहा है तो ये मैं ये मान के चल सकता हूं कि चौदह वार्ड बन सकता है, ये चौदह वार्ड बन सकता है ना। अगर क्या करेंगे जी, एक पंच है सौ आदमी लोग को करता है तो चौदह पंच जीत सकता है, तो चौदह पंच जीत सकता है मतलब आपके पास मिनिमम चौदह वार्ड हो सकते हैं। अब देखिए आपको कम से कम सिर्फ दस वार्ड होने चाहिए, मतलब आपके पास मतदाताओं की संख्या अगर एक हजार हुई, कितना एक हजार आपके पास अगर मतदाता हुआ भैया, तो बस आपको ये देखना है, अगर आपके गांव में एक हजार मतदाता हुआ तब राज्य सरकार केंद्र सरकार अगर चाहे तब क्या कर सकता है, वो जो आपके लिए गांव था इसको ग्राम पंचायत का दर्जा दे सकता है। क्लियर जी। अब ये चूंकि क्या है, ग्राम सॉरी राज्य सूची का विषय है तो इसमें एक्टिव कौन रहेगा आपके लिए, राज्य। <clears throat> तो आप देखिए ये जो गांव है वो आपके लिए ग्राम पंचायत में कम कन्वर्ट होगा, कम से कम आपको एक हजार क्या चाहिए जी, मतदाता। अब एक हजार मतदाता हुआ मतलब आपके पास कितना, दस ठो वार्ड हो गया, लेकिन ये मैक्सिमम कितना वार्ड हो सकता है भाई आपके लिए, बीस वार्ड हो सकता है, मतलब आप दो हजार आदमी भी हो सकते हो। अगर दो हजार आदमी हुआ तो आपके पास बीस वार्ड हो गए, क्लियर। लेकिन आप मान के चलो आपके गांव में चार हजार लोग मतदाता हो गए, तो आप कैसे करोगे? आप थोड़ा दिमाग चलाओ ना, यहीं पे सब चीज़ों का खेल है। अगर आपको गांव, ग्राम पंचायत और ग्राम सभा समझ आ गया, आपके लिए चीज़ें खत्म। मैं चीज़ों को गोलमोल गोलमोल करके बता रहा हूँ भैया, आपको कंझट जरूर लगेगा, लेकिन यही कंसेप्ट है। अगर इतना चीज़ें समझ आ गई तो आपके लिए सब चीज़ें क्लियर। आगे बढ़े क्या, देखिए एकदम सरल चीज़ है। <clears throat> आप समझो एक लाइन में, ये होता है आपके लिए गांव। गांव में मतलब सिर्फ क्या रहेगा आपके लिए, भौगोलिक सीमा, ठीक है जी। गांव आपके लिए क्या रहेगा, सिर्फ भौगोलिक सीमा, और भौगोलिक सीमा के साथ जनसंख्या। ये जनसंख्या आपको फिक्स नहीं है, जनसंख्या देखा जाता है किसका, मतदाताओं का, ठीक है जी। आप देख लिए हम लोग क्या किए, ऐसे बढ़ रहे थे, अब हमारे पास आया ग्राम पंचायत। इसलिए बता रहा था क्योंकि अगर कोई भी ग्राम पंचायत है तो केवल एक गांव रहेगा, ये आवश्यक नहीं है भाई। अगर मैं रायपुर जिले के देवरी गांव का हूं, रायपुर जिले के देवरी गांव का, और मेरे बाजू वाले गांव का नाम है अकोली, अगर आप कहाँ से आओगे, रायपुर से बिलासपुर के लिए आओगे तो आपको जो पहला टोल टैक्स पड़ता है वही गांव देवरी है, उसके बाद वाला गांव अकोली है। तो मेरे गांव में 16 वार्ड है और ये बाजू वाले गांव में 4 वार्ड है। तो ये दोनों गांव को मिला के बनाया गया है एक ग्राम पंचायत। अब एक ग्राम पंचायत क्या होता है, एक भवन होता है भाई। इसी भवन में आपके लिए कौन, सरपंच, पंच और उप सरपंच, और इसके साथ बैठता है कौन आपके लिए, ग्राम पंचायत सचिव। और आपके गांव का जितना भी क्या होगा प्रशासनिक काम होगा ये इसी ऑफिस में होता है, इसी भवन में होता है, उसी को बोला जाता है ग्राम पंचायत। समझ आया जी? तो ऐसा नहीं है कि जो ये ग्राम पंचायत होता है केवल एक गांव से मिलके बनता है। क्लियर? आप समझिए इसी में कि आपके लिए ग्राम सभा क्या होता है। बस एक मिनट में खत्म हो गया सब चीजें। देखिए अब ग्राम सभा <coughs> ग्राम सभा क्या होता है, मान लो अपन क्या किए, दो गांव के लोगों को जोड़े, लेकिन ये इसमें क्या है, वार्ड में केवल वोटर होते हैं भाई, मतदाता। लेकिन भाई ये भी तो देखिए कि आपके पास 18 साल से कम आयु के लोग भी हैं, 18 साल से कम आयु के लोग हैं। तो जो लइका पिचका है ना, जिन लोग स्कूल में पढ़ रहे हैं, इन लोग भी तो गांव के लोग हैं क्या? अरे यस और नो। तो उनको नहीं बोला जाएगा क्या आपके लिए ग्राम सभा का आदमी। ग्राम सभा केवल उनको बोला जाएगा जिनके पास क्या हो, वोटर आईडी हो। क्लियर जी? तो हर वो आदमी जिसके पास वोटर आईडी हो और वो जिंदा हो। अब आपका हो सकता है डोकरी दाई हो, डोकरा बाबा हो, उसका वोटर आईडी आपके घर में पड़ा हो और आप बोलोगे कि सर वो ग्राम सभा का सदस्य है, तो भैया वो ऊपर में है, स्वर्ग में भी हो सकता है, नरक में भी हो सकता है और उसका आत्मा भटकते रहा भी होगा। तो ऐसे लोगों को नहीं बोला जाता। तो जिन आदमी के पास वोटर आईडी है और वोटर आईडी है और वो अगर जिंदा है तो उसको बोला जाता है ग्राम सभा का सदस्य। क्लियर जी? अगर बोलोगे ग्राम पंचायत में तो ग्राम पंचायत में केवल कौन आता है, सरपंच आता है, पंच आता है, उप सरपंच आता है। ठीक है जी। और गांव में जितने लोग भी रहते हैं, मतलब इसमें कौन आएंगे, 18 साल से कम उम्र के आयु वाले भी आएंगे <coughs> प्लस 18 साल से ज्यादा आयु वाले भी आएंगे। क्लियर? लेकिन बात करता है वो किसका, ग्राम सभा का, तो केवल 18 से अधिक उम्र के आयु वाले आएंगे और उनके साथ वोटर आईडी भी होना चाहिए। अगर कोई आदमी 20 साल का है लेकिन अगर उसके पास वोटर आईडी नहीं है तो वो ग्राम सभा का हिस्सा नहीं है। आपको कंफ्यूजन होता है ग्राम पंचायत में और ग्राम सभा में। तो ग्राम पंचायत में केवल 21 सदस्य हो सकते हैं भाई, ठीक है। एक सरपंच होता है, 19 जन पंच होते हैं और एक जन क्या होता है, उप सरपंच। चूंकि एक पंच क्या चुनाता है आपके लिए, उप सरपंच चुनाता है, पहले 20 होते हैं। क्लियर?
मैक्सिमम बीस हो सकते हैं, आपको बता रहा हूँ। तो एक आदमी क्या बन जाएगा, <coughs> उप सरपंच। तो इसमें मैक्सिमम जो आपके लिए ग्राम पंचायत है उसमें 21 आदमी हो सकते हैं, लेकिन ग्राम सभा में आप बता नहीं सकते कितना आदमी होगा। आपके यहाँ चाहे वो दो गांव का हो, चाहे वो तीन गांव का हो, चार गांव का हो, अगर ऐसे चार पांच गांव के लोगों को, जैसे मान के चलो <coughs> एक गांव 500 लोग रहते हैं, और मैं क्या बोला हूँ, 20 वार्ड के लिए आपको कितने आदमी चाहिए, 2000 आदमी चाहिए। क्लियर जी। तो पचपन सौ गांव का मिला के, चार गांव मिला के आपके लिए एक ग्राम पंचायत बना। तो उस ग्राम पंचायत में <coughs> जितने वोटर रहेंगे उसको क्या बोला जाएगा, ग्राम सभा का हिस्सा। क्लियर जी। कंझट लग रहा होगा, लेकिन ये चीज अब आगे आपको समझ आएगा। क्लियर। आगे बढ़े क्या, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न डील कर रहे थे क्या, देखिए देखिए तो इसमें क्या आएगा, निम्न में से कौन सा निगमित बॉडी है भैया, चाहे वो जिला पंचायत हो, चाहे जनपद पंचायत हो, चाहे ग्राम पंचायत हो, ये सब क्या होता है, कंटिन्यूअस चलते रहता है भाई। इस बार इलेक्शन होगा, अगले बार इलेक्शन होगा, उसके बाद फिर हर पाँच साल में इलेक्शन होता है ना, तो इसका आंसर आएगा उपयुक्त सभी। क्लियर। आगे बढ़े क्या जी, क्या बोल रहा है, ग्राम सभा की बैठकों में गणपूर्ति के लिए कौन उत्तरदायी होता है। अब आपको समझ आया कि गांव में, ग्राम पंचायत में और आपके लिए कौन, ग्राम सभा। अब इसको थोड़ा सा और डिफाइन कर देता हूँ। ग्राम पंचायत में मतलब गांव में होते सिर्फ आदमी। क्लियर जी। ग्राम पंचायत में होते हैं मैक्सिमम 21 आदमी। उसमें कौन कौन होता है, एक सरपंच होता है, केवल एक होता है, एक जन उप सरपंच होता है। क्लियर जी। और आपके लिए अगर पंच देखोगे तो मैक्सिमम 19 लोग, इन्हीं लोग को बोला जाता है ग्राम पंचायत के सदस्य। ग्राम सभा मतलब हर वो व्यक्ति जिसके पास वोटर आईडी है, तो हर आदमी जिसके पास मतदाता सूची में नाम आता है वो ग्राम सभा का क्या होता है, सदस्य होता है। अब पूछ रहा है क्या, ग्राम सभा, आपको यही पे कंफ्यूजन होता है, इसीलिए बिकट सर आपको कहानी बताया था। क्लियर जी। तो ग्राम सभा की <coughs> बैठकों में गणपूर्ति के लिए कौन आदमी उत्तरदायित्व होता है, उत्तरदायी होता है। एक गणपूर्ति का मतलब पहले आपको समझना, इसी को इंग्लिश में बोल देते हैं भाई कोरम। अब क्या होता है, मान लो आप लोग सोचे कि 10 आदमी लोग गोवा जाओगे, तो उसमें कम से कम 5-6 आदमी तो होना चाहिए भाई, जिन लोग ब-, बैठ के प्लान करेंगे। अब ऐसे नहीं है कि 10 लोग को गोवा जाना है, दो जन आदमी लोग बैठे और बोले कि हाँ हाँ हम दोनों को ये अप्रूवल कर दिए और खर्चा बैठ रहा है बीस-बीस हजार।
उसके बाद जो आपके आठ जन दोस्त है और पट कंजूस है, उनके जेब से दस रुपया चाय पीने के लिए पैसा नहीं निकल रहा है, क्या वो गोवा जाएंगे आपके पास? और आप आठ लोग को लाद के ले जाओगे क्या? नहीं। तो आपके लिए क्या होता है, जब हर महीना, अब देखिए एक होता है आपके पास ग्राम पंचायत, तो ग्राम पंचायत में प्रत्येक माह बैठक होता है भाई। क्या बोला? प्रत्येक माह बैठक होगा। आपके लिए है ग्राम सभा <coughs> प्रत्येक तीन माह में, मतलब जब आपके लिए क्या होगा, सभी 18 प्लस वाले लोग जिनके पास क्या है, वोटर आईडी है, वो क्या करेंगे, मीटिंग में बैठेंगे। गांव का आपका पंचायत रहता है तो वो लगभग पंचायत में बैठता है, नहीं तो अगर एक ग्राम पंचायत में तीन ठोक गांव है तो पहली बार पहले गांव में बैठेगा, दूसरे बार दूसरे गांव में बैठेगा और तीसरे बार में तीसरे गांव में बैठेगा, चौथा बार में वो फिर किस में आ सकता है, उसी गांव में। लेकिन जरूरी नहीं है भाई, बस वो पलटी होते रहता है। तो एक दो तीन, उसके बाद चौथा आएगा, जरूरी नहीं। एक दो तीन, तीन के बाद फिर पाँच हो सकता है, पाँच के बाद छः और छः के बाद फिर एक हो सकता है। क्लियर जी? तो आपको ऐसा चीज याद रखना है। तो प्रत्येक तीन माह में आपके लिए क्या होगा, एक बैठक होना अनिवार्य है। तो भाई बैठक होगा तो कितने कम आदमी में, कितने आदमी आवश्यक है। अब कितने आदमी से मतलब है सीधा सीधा क्या, जिनके पास वोटर आईडी है, जो मतदाता है, तो कितने मतदाता होना चाहिए उसके लिए बात कर रहा है। ठीक है जी, उसको बोलते हैं क्या, कोरम। तो अगर लोग बैठक बैठाने के लिए कौन आदमी जिम्मेदार होता है, अगर आदमी आया तो भी, वो आदमी नहीं आया तो भी। देखिए भाई अब क्या बोल रहा है सरपंच, क्या बोल रहा है पंच, पंच और सरपंच, ये तो ये आंसर है। अब इसका मतलब समझिए क्या होता है। <coughs> जैसे ये आपका गांव है, आप बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा भाई, मैं थोड़ा कंझारे हो गए मैं मानता हूँ। एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दूनी दस, ठीक है। अब मान लो इसी को बढ़ा दिया पंद्रह और ये हो गया बीस। अगर यहाँ से सौ मतदाता है, यहाँ से सौ मतदाता है, ऐसे करते करते पहुंचे यहाँ पे सौ मतदाता है, टोटल आपके पास वोटर कितने हो गए, दो हजार वोटर हो गए। क्लियर जी? अब 2000 वोटर होंगे तो यहाँ का भी तो सौ आदमी शामिल है, यहाँ का भी सौ आदमी शामिल है जो मीटिंग में बैठने आएगा। अगर मान के चलो ये कि जिनके पास मतदाता है, जिनके सॉरी जो मतदाता है या जिनके पास वोटर आईडी है वो मीटिंग में नहीं बैठे, तो भाई मीटिंग में आप किसको रिप्रेजेंट करते हो, अपने ही आदमी को रिप्रेजेंट करते हो क्या? जैसे राज्यसभा सांसद होता है तो आपके राज्य में कोई भी समस्या होगा तो जब वो राज्यसभा में जाएगा तो आपके लिए बोलता है ना, तो आपका क्या है, वो प्रतिनिधि है। तो वैसी अगर ये सौ जन मतदाता है और यहाँ से एक पंच है, तो अगर ये आदमी आ रहा है तो भी जिम्मेदार होगा और नहीं आ रहा है तो भी जिम्मेदार होगा। तो कौन आदमी है वो पंच। लेकिन भाई ये पूरे जो 20 वार्ड है तो हर आदमी सरपंच को वोट देता है क्या? बल्कि वो उसके अपोजिशन में हो लेकिन वोट तो देता है ना। तो आपको याद रखना पंच भी जिम्मेदार होता है और सरपंच भी जिम्मेदार होता है। किसके लिए? गणपूर्ति हो तो भी और ना हो तो भी। क्लियर जी? आगे बढ़े क्या? अगला चलते हैं। <coughs> अगला याद रखना है, निम्न में से सुमेलित नहीं है। आप देखोगे ऐसे प्रश्न आपको टपाक ले गिरता है, <coughs> आता अच्छा है भाई ऐसा प्रश्न। देखिए क्या बोल रहा है, पहला प्रशासनिक संस्था बोल रहा है, दूसरा वार्ड या निर्वाचन क्षेत्र बोल रहा है। तो आपको पहले तो बता देता हूँ वार्ड और निर्वाचन क्षेत्र होता क्या है। जो आपके लिए जनपद पंचायत होता है, जो जिला पंचायत होता है, ये दोनों में होता है आपके लिए निर्वाचन क्षेत्र। क्लियर जी? उसके बाद आपके पास क्या बच गया? ग्राम पंचायत। उसके बाद आपके पास बनता है क्या? नगर पंचायत। अरे यस और नो। उसके बाद क्या आता है आपके पास? नगर पालिका। उसके बाद आता है आपके पास नगर निगम। ये चारों होते हैं भैया आपके पास वार्ड। इसमें जो आदमी चुन के आता है ग्राम पंचायत में आएगा तो इसको पंच बोलते हैं, इसी वार्ड से जो चुन के आएगा। लेकिन नगर पंचायत, नगर पालिका और नगर निगम, आप चारों में से किसी ना किसी जगह में तो रहते होगे। या आप किसी ग्राम पंचायत में आपका वोटर आईडी बना होगा, या नगर पंचायत से, नगर पालिका से, या नगर निगम से। तो ये जो तीनों जगह नगर पंचायत, नगर पालिका और नगर निगम, अगर ये तीनों जगह से आप चुन के आओगे तो इसी को बोलते हैं पार्षद। तो आपका पार्षद होता है भाई, और मैं ग्राम पंचायत से संबंध है मेरा, तो मेरे लिए कौन होता है? एक पंच होता है। समझे जी? समझे? आगे चले क्या <coughs> बोल रहा है? देखो ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत में मिनिमम 10 वार्ड, मैक्सिमम 20 वार्ड की बात कर रहे हैं। जनपद पंचायत में मिनिमम 10 निर्वाचन क्षेत्र, मैक्सिमम 25 निर्वाचन क्षेत्र। जिला पंचायत में मिनिमम 10 निर्वाचन क्षेत्र, मैक्सिमम 35 निर्वाचन क्षेत्र। नगर निगम, इसी क्या बोलते हैं हम लोग? नगर पालिक निगम, मिनिमम 40 और मैक्सिमम कितने? 70 वार्ड, और यहाँ 10 से 15 वार्ड। तो कौन सुमेलित नहीं है? तो यही सुमेलित नहीं है, क्योंकि थोड़े देर पहले आपको बताया था कि मिनिमम यहाँ कितने होते हैं? 20 वार्ड होते हैं। तो आपके लिए ऑप्शन हो जाएगा 10 से <coughs> 20 वार्ड होते हैं, और यहाँ क्या लिखा है? 10 से 15। तो ये आपको ये सब प्रश्न डायरेक्ट पूछता है भाई, तो आपको याद रखना। अगर आप एसआई का तैयारी कर रहे हैं तो ऐसे आपको देगा, तीन सही जवाब रहेगा और एक गलत जवाब रहेगा, तो आप निपट लोगे। तो बहुत ध्यान से, एकदम ध्यान से बनाएं इसको। क्लियर जी? आपको याद रखना है नगर पालिका परिषद, उसके बाद याद रखना है आपके लिए क्या, नगर पंचायत। ये दोनों में मिनिमम पंद्रह रहता है और मैक्सिमम कितना होता है, चालीस वार्ड होता है। तो आपको ये भी याद रखना भाई, आपको ये रट्टा मुँह जबानी याद होना चाहिए, यहाँ से प्रश्न आपको आते हैं। क्लियर जी? तो आपके लिए आंसर हो गया कौन सा, ग्राम पंचायत। दस से बीस होते हैं, लेकिन ये दस से पंद्रह वार्ड दिया है। क्लियर? आगे बढ़े क्या, आगे चलते हैं भाई। क्या लिखा है, किसी ग्राम सभा की <coughs> गणपूर्ति के विषय में क्या सही है। अब देखिए, आप जो चीज़ की मैं बताने की कोशिश कर रहा था, इतने टाइम वोटर, मतदाता, आदमी जिंदा रहना चाहिए, अट्ठारह प्लस से ज़्यादा होना चाहिए, अब वो चीज़ें इधर आपको दिखेगी। क्लियर जी? क्या बोल रहा है, किसी ग्राम सभा की गणपूर्ति के विषय में क्या स, क्या चीज़ सही है। अब देखिए क्या बोल रहा है, गणपूर्ति। मान लो <coughs> आपके गांव में पानी टंकी बनना है, आप चीज़ों को समझो पहले, उसके बाद इधर बात कर लेंगे। आपके गांव में पानी टंकी बनना है, लेकिन आपके गांव में इतना बेजा कब्जा, इतना बेजा कब्जा हो गया कि जगह बचा नहीं। अब एक जगह जगह बचा <coughs> कि यहाँ पानी टंकी बनेगा करके, और वो जो पानी टंकी की जगह है ना, एकदम लद्दी लद्दी पलपलहा जगह है, जहाँ पे स्लज कीचड़ पूरा जमा हुआ है, और वो जगह जो है उसका इतिहास जो है कब जमाने से वो गीला है, और वो जगह वैसी है, वहाँ पे पानी टंकी बना जरूर सकते हो, लेकिन वो पाँच छः महीना बाद, एक आध दो महीना बाद भसक जाएगा। तो ऐसे चीज़ों के लिए क्या होता है, ग्राम सभा बैठक बैठाता है, और साल में छह बैठक अनिवार्य होता है। लेकिन क्या बोल रहा है वो, ग्राम सभा का, तो ग्राम सभा का छह बैठक अनिवार्य रहता है और एक बैठक मिनिमम तीन माह में होना आवश्यक है। अब आपको ये नहीं समझ आ रहा होगा सर, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, तो एक साल में केवल चार ही बैठक हो सकता है। कई लोग होशियार लोग रहते हैं जब गांव के सरपंच बन जाते हैं, तो इसीलिए जब इन लोग जब क्या किए, आपके लिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ, जान गए थे ऐसे होशियार लोग पैदा होंगे, उन सब के लिए हम अपन पहली तोड़ निकाल लेते हैं। कई लोग क्या करेंगे, साल में छह बैठक अनिवार्य, पूरे ग्यारह महीना सूते रहेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, बारहवें महीने में <coughs> दिसंबर में भका भक छह ठो, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, पाँच तारीख, छह तारीख, बैठक को बैठा दिए ना, तो वो तो था भैया कि आपको एक साल में छह बैठक बैठाना है, आप बैठा तक दिए, लेकिन ऐसे नहीं बैठाना, मिनिमम आपके लिए तीन महीने में एक बैठक होना अनिवार्य है, तब तो आपके लिए चार अलग अलग बैठक होंगे और दो बैठक और होंगे, तो वो दो बैठक आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन जिसमें पूरे मतदाता रहेंगे, पूरे वोटर रहेंगे। जैसे बोलते हैं ना गांव में बड़े छोटे के बुलाव है भाई जी, तो बड़े छोटे के बुलाव मतलब छोटे लड़का लोग नहीं जाते उसमें, देखे हो ना, आपको कोतवाल आता है, हाका पारता है, वो बुलाता है सबको कि आइए बैठिए करके। उसी में क्या होता है, जैसे मान लो <coughs> आपके गांव में आया, मनरेगा में एक से एक कांड सुनते होगे, जैसे मैं हमारे बाजू वाले गांव का एक कांड बता रहा हूं आपको, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत मजा आएगा आपको। क्या हुआ, एक ठो बोला गया कि क्या कर दिए, पहले तो कि कुआं बना दिए, कुआं बनाए उसके लिए पैसा सेंशन हुआ। अब उसके जगह हम सरपंच क्या करवा रहा है, अपने घर का पैरा धरवा रहा है। वो उसके घर में शादी हुआ तो सब लोगों को शादी में लगा दिया कि कोई सब्जी काट रहा है, कोई फलाना, कोई ढेकाना, सब सरकार के तरफ से पैसा आया उसको। उसके बाद पता चला कि वो जो आपके लिए कुआं बना था उसमें दस ठो गरवा लोग गिर के मर गए। अब क्या हुआ, उन लोग एक फिर प्रतिवेदन दिए कि ये जो कुआं है वो अच्छा नहीं है, यहाँ बच्चे गिर के मर सकते हैं। सही बात है भाई। अब क्या हुआ कि वो जो कुआं था उसको पटवाने के लिए पैसा आया, अब उसका भी पैसा मिल गया। एक्चुअल में कुआं खुदाया नहीं था, अब फिर उसको पटवाने के लिए भी पैसा, दो दो तीन तीन बार पैसा आ गया क्या आपके लिए। तब आपके पास जो वोटर है उसके पास पावर रहता है। आप देख रहे हो कि ये आदमी पूरा फर्जी तरीके से चीज़ों को चला रहा है, तब क्या करोगे आप, सबको बैठक बैठाओगे। और वही बैठक है कि आपको तीन महीने में एक बैठक होना चाहिए कि आपके गांव में, अगर आपके ग्राम पंचायत में आपके किसी भी प्रकार का क्या हो, जबरदस्ती वाला काम हो जिसमें आपका आत्मा गवाही नहीं देता कि ये चीज तो ऐसा नहीं, पता चला एक करोड़ रुपया खर्चा दिखा दिया, उसमें एक लाख रुपया खर्चा नहीं हुआ, पूरा निन्यानवे लाख रुपया पेट के अंदर आदमी था, सरपंच एकदम संडौआ काड़ी, उसके बाद या गोगो मोटा गया, होता है ना। तो इसी सभी चीज के लिए आपके लिए ग्राम पंचायत में, सॉरी ग्राम सभा में बैठक अनिवार्य है। छह बैठक, वो बैठक आपके लिए पेपर में प्रश्न आता है, उसके लिए एक सेपरेट क्वेश्चन बनाया हूं मैं। क्लियर जी, आपको याद रखना है प्रति तीन महीने में होगा। अब देखिए <coughs> ग्राम सभा की कुल संख्या का एक बटे दस। अब देखिए मान के चलिए आपके गांव में एक हजार लोग हैं तो एक हजार का कम से कम दस प्रतिशत होना अनिवार्य है। मतलब एक हजार का अगर आप दस प्रतिशत निकाल रहे हो, क्लियर जी, क्या हो गया आपके पास सौ लोग। तो आप पहला स्टेटमेंट सही, ग्राम सभा की कुल संख्या का एक बटे दस मतलब सौ आदमी होना अनिवार्य है, पहला चीज। ग्राम सभा की कुल जनसंख्या का एक बटे तीन नहीं भैया, तीन सौ तैंतीस लोग हमको नहीं चाहिए रहते, हमको चाहिए रहते हैं सिर्फ कितना, सौ। अगर एग्जाम्पल लिया हूं ग्राम सभा में टोटल मतदाताओं की संख्या कितनी है, एक हजार। ग्राम सभा की कुल संख्या का एक बटे दो, एक बटे दस सही हो गया तो ये भी गलत, हमको पाँच सौ लोग नहीं चाहिए। ग्राम सभा में उपस्थित संख्या का एक बटे दस महिला, ये भी नहीं चाहिए हमको। क्लियर जी। उसके बाद क्या बोल रहा है, ग्राम सभा में उपस्थित संख्या का एक बटे तीन। अब देखो हमारे पास कितने लोग उपस्थित हैं बैठक में, सौ लोग हैं, और सौ लोगों में एक बटे तीन, तो सौ का अगर आप एक बटे तीन निकाल रहे हो मतलब आपको तैंतीस महिला अनिवार्य है। अब आपको समझिए इस चीज को, एक हजार लोग हैं जिसमें सौ लोग चाहिए आपको मीटिंग को प्रारंभ करने के लिए, लेकिन अगर वो सौ में <coughs> मान लो सत्तर लोग पुरुष हैं और केवल तीस लोग महिला है, तब भी वो मीटिंग स्टार्ट नहीं होगा। लेकिन ऐसे गांव में आप जाओगे तो फॉलो वॉलो नहीं करते, लेडीज लोग तो आते ही नहीं है, क्यों? सब इधर पी के राइट रहते हैं, कहाँ जाके बैठते हैं। मेरे घर के पीछे ग्राम पंचायत है, मैं खुद ही देख रहा हूँ जी। तो आपको याद रखना है। लेकिन हमारे पेपर में प्रश्न कैसे पूछता है भाई, तो आपको याद रखना, अगर आपके यहाँ एक हजार वोटर हैं, मतलब ग्राम सभा के सदस्य सीधा सीधा, उसमें सौ लोग होने चाहिए। तो अगर सौ लोग हैं उसमें तैंतीस लोग क्या महिला होने चाहिए। तो आपके टोटल लोगों का एक बटे दस, इसी को बोलते हैं दसम अंश। तो सीधा बोल सकते हैं क्या, दसमांश। और ये जो दसमांश होता है उसका एक तिहाई महिला होना अनिवार्य है। तो आपके लिए याद रखना, ग्राम सभा में उपस्थित संख्या का एक तिहाई, तो ये भी आपके लिए ऑप्शन सही है। ग्राम सभा में उपस्थित संख्या का एक बटे दो, जब आपको एक बटे तीन बोल दिया हूं तो एक बटे दो तो आएगा ही नहीं। आपको याद रखना, सरपंच, <coughs> उप सरपंच और पंच गणपूर्ति के लिए जवाबदेह होते हैं। बताया था क्या कि आपके लिए सरपंच को कौन चुनता है, आदमी चुनता है, ज-, जनता चुनती है। पंच को कौन चुनता है, जनता चुनती है। लेकिन ये जो पंच हैं अपने बीच से किसको चुनते हैं, उप सरपंच को। तो भैया सरपंच, उप सरपंच, पंच, ये तीनों जिम्मेदार होते हैं किसके लिए, गणपूर्ति के लिए। तो ये ऑप्शन भी सही है। तो देखिए आपके लिए ऑप्शन कौन सही है, एक दो च-, एक चार सात, दो पाँच सात, तीन छः सात, और आपके लिए लिखा है एक पाँच सात। अपन यही लिखे थे क्या, एक पाँच और सात। तो आपके लिए ऑप्शन नंबर डी। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है भाई, आपको एकदम अच्छे से याद रखना है क्या कि जो टोटल ग्राम सभा का एक दसमांक, सीधा बोल सकते हैं क्या दसमांक, एक बट्टे दस या दस प्रतिशत जो है कुल जनसंख्या होनी चाहिए, और उस कुल जनसंख्या का तैंतीस प्रतिशत या एक बट्टे तीन भाग या एक तिहाई क्या होनी चाहिए, महिला होना अनिवार्य है। ये दोनों आपको सेपरेट प्रश्न में भी पूछता है, तो आपको याद रखना कि कुल आपके लिए जनसंख्या एक बटे दस और उसमें जितने प्रेजेंट है उसमें एक बटे तीन किसका होना चाहिए, महिला का। ये तो आप पढ़ चुके हो, क्लियर जी। आगे बढ़े क्या, <coughs> ग्राम सभा के विषय में क्या सही नहीं है ये पूछ रहा है। ग्राम सभा की <coughs> बैठक में एक, एक बटे दस गणपूर्ति आवश्यक है, पढ़े हैं क्या, ये सही है। ग्राम सभा की बैठक में एक तिहाई महिला की उपस्थिति आवश्यक है, ये भी सही है। ग्राम सभा सॉरी गणपूर्ति के लिए सरपंच और पंच उत्तरदायी होते हैं, ये भी सही है। गणपूर्ति न होने पर ग्राम सभा की बैठक स्थगित की जाती है, ये भी सही है। अब आगे कहानी सुनी, मान लो आपके लिए मीटिंग बैठा कि यहाँ पे क्या बनाना है आपके लिए, पानी टंकी बैठाना है, मान लो एक हजार लोग बैठे थे, एक हजार आपके पास क्या है, ग्राम सभा में मतदाता है, <coughs> ग्राम पंचायत में मतदाता है, उसी को बोलते हैं क्या, ग्राम सभा के सदस्य। अगर यहाँ पे सौ लोग होने चाहिए, अगर आपके पास निन्यानवे लोग होते तो वो सभा <laughs> क्या हो जाता है, स्थगित हो जाता। अब मैं क्या बोला हूँ आपको, तीन महीने में क्या होना चाहिए, आपके लिए एक बैठक अनिवार्य है, तो वो बैठक क्या हो जाता है, स्थगित। अब चूंकि मान लो आपके लिए एक पानी टंकी बनना है, तो भाई पानी टंकी बनेगा तो आय व्यय से संबंधित है ना, उसमें पैसा लगेगा। मान लो गिर गया, किसी के नीचे घर है, वो आदमी दब के मर गया, सब कुछ भी हो सकता है ना चीज़ों को। तो कभी भी स्थगित बैठक होगा, मतलब आज का बैठक हो गया उसमें टोटल लोग आए नहीं थे, तो स्थगित बैठक होगा ना। पहली बात आप <coughs> आय व्यय मतलब पैसा कौड़ी से लेन देन वाला बात, दूसरा बजट संबंधी, उसमें बजट पास नहीं होगा। इधर मेन मीटिंग में सौ लोग आए नहीं थे तो स्थगित बैठक और होगा, तो क्या ऐसा जरूरी है क्या कि सौ लोग फिर से आए? और मान लो आ भी जाएंगे तो वो मेन मीटिंग नहीं है, वो पोस्टपोन मीटिंग है, जो आज होना था नहीं हुआ, अगले बार उसी विषय में होगा वो मीटिंग, लेकिन उसमें किसी भी प्रकार के बजट संबंधी, आय व्यय संबंधी ऐसे किसी भी चीज के ऊपर चर्चा नहीं होती। क्लियर जी? आगे देखते हैं अब क्या लिखा है, स्थगित सम्मेलन में भी गणपूर्ति आवश्यक होता है क्या? नहीं होता। ठीक है जी, इसमें गणपूर्ति आवश्यक नहीं होता। स्थगित सम्मेलन में गणपूर्ति ना होने पर बजट पारित किया जा सकता है क्या? नहीं किया जा सकता। आपको बता रहा हूं, पैसे से लेन देन कुछ भी अकाउंट, मतलब आपके यहाँ एक ठो डायरी नहीं खुलेगा जिसमें पैसा का एक रुपया भी बाहर से आएगा या फिर आएगा या फिर डायरी से बाहर जाएगा, ऐसा बात ही नहीं होगा। ये बोल रहे हैं स्थगित सम्मेलन में गणपूर्ति ना होने पर <clears throat> लेखा संबंधी, लेखा मतलब क्या होता है, अकाउंट। मैं क्या बोला था, पैसा ना एक रुपया बाहर से आएगा ना यहाँ से एक रुपया पैसा जाएगा। क्लियर जी? संपरीक्षा प्रतिवेदन पारित किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। यदि ग्राम सभा का लगातार पांच बैठक <clears throat> में गणपूर्ति ना हुआ तो सरपंच को पदच्युत या फिर इसी को बोल सकते हैं क्या, पद मुक्त किया जा सकता है क्या? हाँ, ये एकदम सही है भाई। तो आपके लिए गलत आंसर कौन कौन थे, पाँच, छः और सात। लेकिन इसमें क्या बोला था, सही नहीं है, तो कौन कौन सा ऑप्शन आपके लिए सही नहीं है, पाँच, छः और सात। तो आपके लिए ऑप्शन नंबर डी याद रखना, पाँच, छः और सात, कि ये तीनों ऑप्शन क्या थे आपके लिए, गलत थे। क्लियर जी? आपको बहुत ध्यान से बनाना रहता है, ऐसे प्रश्न आपके लिए खतरनाक होते हैं। क्लियर? आगे बढ़े क्या जी?
अगला याद रखना है आपको क्या, निम्न में से <coughs> सही का चयन कीजिए। ये सबसे खतरनाक प्रश्न है आप सबके लिए। अगर आप पहली बार तैयारी कर रहे हो तो इसमें कुछ भी नहीं दिया है। सरपंच, उप सरपंच, पंच, उप सरपंच, जनपद पंचायत सदस्य, जिला पंचायत सदस्य, जिला पंचायत अध्यक्ष, जनपद पंचायत उपाध्यक्ष। आपको कुछ समझ आया? नहीं चाया होगा क्योंकि आप पहली बार पढ़ रहे हो, लेकिन अगर कोई आदमी CGPSC या CG Vyapam का तैयारी किया होगा तो उसको समझ आएगा ये क्या चीज़ है, समझिए। <coughs> पहले होता है आपके पास एक पंच, उसके बाद आता है आपके पास सरपंच, किसमें भाई? ग्राम पंचायत में। उसके बाद आता है आपके पास जनपद पंचायत, इसको एक नंबर ले लो, इसको दो नंबर ले लो, जनपद पंचायत। फिर तीसरा आता है आपके पास कौन? जिला पंचायत। तो जब आप वोट देने जाते हो, जैसे ग्रामीण परिवेश के लोग हो गए तो आप पंच को वोट देते हो, सरपंच को वोट देते हो, और आपके लिए जनपद पंचायत सदस्य होता है, अपन इसको भी वोट देते हैं। उसके बाद आता है कौन? जिला पंचायत सदस्य, अपन इसको भी वोट देते हैं। अपन मतलब जनता जिसको प्रत्यक्ष चुन रही है, प्रत्यक्ष निर्वाचन। तो प्रत्यक्ष निर्वाचन ये चार लोग का होता है, किसका? पंच का, सरपंच का, जनपद पंचायत सदस्य का और आपके लिए जिला पंचायत सदस्य का। <clears throat> उसके बाद ऑप्शन देखो, आप प्रत्यक्ष निर्वाचन की बात कर रहे हैं। <clears throat> अप्रत्यक्ष निर्वाचन तो भाई पंच को अपने बीस से बीस जन अगर आपके पास पंच है तो उसमें से एक आदमी क्या बनता है आपके लिए? उप सरपंच। और उन्नीस जन क्या बन जाते हैं बाद में फिर से पंच रहते हैं, और एक पंच क्या बन जाता है? उप सरपंच। लेकिन क्या हुआ है? अप्रत्यक्ष निर्वाचन, इसको जनता डायरेक्ट नहीं चुनी है भाई, उसी को बोला जाता है अप्रत्यक्ष निर्वाचन। <coughs> देखिए जनपद पंचायत आप क्या चुने, सदस्य चुने हो, लेकिन इसमें दो लोग और रहेंगे। कौन? जो आपके लिए जनपद पंचायत का, जनपद पंचायत का जो अध्यक्ष होगा और जो उपाध्यक्ष होगा, ये दोनों भी क्या होता है, जनता नहीं चुनती, वो कौन चुन रहा है? जनपद पंचायत सदस्य चुन रहे हैं। और जिला पंचायत में भी जिला पंचायत के आपके लिए कौन? अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, ये दोनों क्या होते हैं? अप्रत्यक्ष चुनाते हैं या जिला पंचायत सदस्य अपने बीच से चुनते हैं, ऐसा होता है कि नहीं? तो आपके लिए क्या पूछ रहा है देखिए, पंच प्रत्यक्ष होता है, सरपंच प्रत्यक्ष होता है, जनपद पंचायत सदस्य भी क्या होता है? प्रत्यक्ष होता है, जिला पंचायत जो आपके लिए सदस्य होता है वो भी क्या होता है? प्रत्यक्ष होता है। अब आपके लिए अप्रत्यक्ष वाला देखो, एक उप सरपंच, उसके बाद जिला पंचायत अध्यक्ष है और जनपद पंचायत उपाध्यक्ष। तो आप ऑप्शन देखना तीन, छः और सात, ये देखिए ऑप्शन नंबर डी तीन, छः और सात लिखा है ना, ये है भैया अप्रत्यक्ष निर्वाचन। ये अप्रत्यक्ष निर्वाचन से संबंधित है, इसीलिए आपके लिए तीन, छः और सात ये आपके लिए सही जवाब होगा। लेकिन देखिए इसका एक दूसरा भी हो सकता था, ये आपको ये भी पूछ सकता था कि कौन प्रत्यक्ष चुनाव हो रहा है। तो आपको अगर ऑप्शन एक, दो, चार और पाँच, तो आपको दिख रहा है कि ऑप्शन एक, दो, चार, पाँच नहीं है कहीं भी, इसीलिए आपके लिए ऑप्शन नंबर तीन, छः और सात दोनों में से कोई भी ऑप्शन हो सकते हैं। अगर आपके पास एक, दो, चार और पाँच अगर ये ऑप्शन रहता, उसके साथ आपका ऑप्शन नंबर डी रहता, तब आप कंफ्यूज रहते कि सर किसको आंसर लेना है और किसको नहीं लेना है। लेकिन आपको ये ऑप्शन में था ही नहीं, इसीलिए आपके लिए ऑप्शन नंबर डी के साथ आप चलोगे। क्लियर जी? कॉम्प्लिकेटेड होता है इसीलिए। आगे बढ़े क्या, अगला चलना है हमको। <coughs> बोल रहा है क्या, गैर अनुसूचित क्षेत्रों की ग्राम सभा के सम्मेलन में गणपूर्ति का मापदंड क्या है? गैर अनुसूचित क्षेत्र मतलब ही होता है सामान्य क्षेत्र, और सामान्य क्षेत्र मतलब जो इससे पहले पढ़े थे वो ग्राम सभा के बारे में पढ़े थे, वो आपके लिए सामान्य क्षेत्र के लिए ही था। तो इसमें आंसर क्या था जी? कुल संख्या का दसमांश। मैं क्या बोला था? दसम अंश। मतलब अगर एक हजार लोग हैं तो एक हजार का, सॉरी, अगर एक हजार लोग हैं तो एक हजार का एक बटे दस या इसी बोल सकते हो दस प्रतिशत। तो मतलब क्या था जी, एक हजार का अगर आप दस प्रतिशत निकालोगे तो आपके लिए क्या आता था, केवल सौ, ऐसे होता था ना। तो ये सौ लोग, लेकिन ये सौ लोग में भी क्या होना चाहिए, तैंतीस महिला अनिवार्य। मतलब आपके लिए पुरुष कितने बच गए, सिक्सटी सेवन पुरुष बच गए। अरे यार सुनो, ये अनिवार्य था।
क्लियर? तो क्या था? कुल जनसंख्या का दसवां जिसमें एक तिहाई क्या होनी चाहिए, महिला। अन्यून मतलब न्यूनतम की बात कर रहा है, उससे कम नहीं होनी चाहिए। तो आप ऑप्शन नंबर डी लेंगे। ये पढ़ चुके हैं क्या? देख रहे हो, प्रश्न आप पढ़े थे लेकिन आपको नया नया लगेगा, इसीलिए भाई चीजों को एकदम धीरे से समझते समझते चलना है। कुछ चीजें कंझट वाली होती है, लेकिन मैं कोशिश करता हूं भाई आपको बता पाऊं। क्लियर? आगे बढ़े क्या? अगला चलते हैं। <clears throat> ग्राम सभा की <clears throat> बैठकों में कौन सी सूचना प्रस्तुत नहीं की जा सकती? वार्षिक लेखा विवरण, मतलब एक साल का एनुअल अकाउंटिंग जो लिस्ट बनता है, मतलब क्या क्या करना है, क्या क्या हुआ था, क्या क्या नहीं हुआ था, इतना पैसा इधर का निपटा दिए, इतना पैसा इधर गया, सब आपको लास्ट में बैलेंस शीट को मैनेज भी तो करना पड़ता है क्या। ये बोल दिए एक करोड़ का अपन क्या बनवा दिए हैं पानी टंकी, तो वो तो लिखा च रहेगा क्या एक करोड़ का पानी टंकी बनवाए हो करके। उसके बाद हाँ, सरपंच की यहाँ बेटी की शादी हुई, पचास हजार रुपया टिक दिए, लेकिन आपको बताना पड़ेगा ना कि भाई बाहर से ये फलाना ढेकाना हुआ था तो अपन क्या किए, मुरुम को पचास हजार का मुरुम बिछवाए थे, आप उसको मैनेज करोगे कि नहीं। तो हर एक चीज एक साल में जितना चीज हुआ रहेगा उसका लेखा का विवरण। दूसरा बोल रहा है <coughs> पंच सरपंच के अचल संपत्ति का विवरण। अब एक जन आदमी लोन लेके अपनी बीवी का जेवर गिरवी रख के क्या किया था, चुनाव लड़ा था। अब वो आदमी जीत गया, अब वो देख लिया सीधा सुमो ले लिया, बोलेरो ले लिया, गांव में यही तो एकदम प्रचलन में रहता। अब वो तो ऐसा नहीं है फॉर्चूनर ले लेगा, और ले भी लेगा तो हम क्या कर सकते हैं भैया, पैसा उसके हाथ, जिसकी लाठी उसकी बैल, वो वाला बात है करके। तो ग्राम पंचायत के पंच या सरपंच के अचल संपत्ति का विवरण नहीं पेश कर सकते भाई, वो क्या है आपके लिए ग्राम सभा की बैठक है, तो वैसे थोड़ा ना भैया वो उसका पर्सनल मैटर है ना, ये ग्राम सभा का मैटर थोड़ा ना है, तो इसको नहीं किया जा सकता। क्या बोल रहा है, वार्षिक आय व्यय। ग्राम सभा बैठती किसके लिए, सोशल ऑडिट करने के लिए, सामाजिक अंकेक्षण करने के लिए बैठता है ना कि एक साल में कितना पैसा सरकार के द्वारा आया और कितना पैसा किन लोग डकारे हैं, तो वो दोनों के बीच में बैलेंस बनाने का काम करता है मतदाता, या उसी को बोल सकते हैं ग्राम सभा की बैठक। तो वही देखते हैं क्या एक साल में कितना पैसा खर्चा किया, तो ये भी सही है। पंचायत के कार्यों का विवरण <coughs> देखिए भाई, कई लोग ऐसे रह, <coughs> रहते हैं <coughs> जिनके पास रहने के लिए घर नहीं होता, तो वो क्या करते हैं, प्रतिवेदन डाले रहते हैं, तो किसका किसका घर के लिए क्या हुआ, पैसा आया है, किसको माटी तेल अच्छा जा रहा है कि नहीं, किसी घर राशन जा रहा है कि नहीं, हर एक चीज़ को देखा जाता है ना। तो पंचायत के कार्यों का विवरण कि हमारा ये ये टारगेट था, इतने घर में शौचालय बनवाना था, हर एक चीज़ का विवरण रहता है। तो ये भी सही है, ये भी सही है और ये भी सही है। आपके लिए गलत क्या है, पंच और सरपंच के अचल संपत्ति के बारे में आप विवरण नहीं दे सकते, उनका पर्सनल मैटर है भैया, ये सामाजिक कोई सोशल मैटर नहीं है। क्लियर? आगे बढ़े क्या, अगला प्रश्न।
छत्तीसगढ़ में अनुसूचित क्षेत्रों में ग्राम सभा बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है? बात कर रहा है वो अनुसूचित क्षेत्रों में, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ये अभी थोड़े देर पहले पढ़े थे गैर अनुसूचित क्षेत्र। गैर अनुसूचित क्षेत्र मतलब होता है आपके लिए सामान्य क्षेत्र। तो पहले तो आपको बता देता हूं कि गैर सॉरी अनुसूचित क्षेत्र क्या चीज होता है। छत्तीसगढ़ में आपके लिए पचासी विकास खंड को आपके लिए क्या अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर दिया गया है। पहले आपके लिए कितना था, तेरह अनुसूचित जिले थे, जिसमें आप देखोगे पूरा सरगुजा के पूरे पांचों जिले, इधर बस्तर के पूरे सातों जिले, <coughs> लेकिन अभी आपके पास बन गया कौन, गौरेला पेंड्रा मरवाही, तो वो भी आपके लिए एक जिला। तो टोटल अभी तेरह चौदह जिले हैं कहाँ पे आपके लिए छत्तीसगढ़ में, जिसको अनुसूचित सॉरी अनुसूचित क्या बोला जाता है, जिला बोला जाता है। वहां अगर ग्राम सभा का बैठक होगा, तो हमारे यहाँ जब ग्राम सभा का बैठक होता है तो जो हमारा कैप्टन होता है, हमारा कैप्टन कौन होता है, सरपंच, वही क्या रहता है वहाँ का अध्यक्ष। लेकिन अनुसूचित क्षेत्रों में ऐसा नहीं होता। तो आपको बोल रहा है क्या सरपंच नहीं होता, उप सरपंच नहीं होता, ग्राम सभा द्वारा तत्समय, तत्समय मतलब क्या होता है, उसी समय निर्वाचित व्यक्ति। तो अगर यहाँ क्या है एक हजार वोटर लोग बैठे हैं, तो यहाँ सरपंच और उप सरपंच नहीं बनता, ना ही पंच बनेगा वहां का अध्यक्ष। क्या होगा, टोटल ये <clears throat> सौ मतदाता हैं, ये मतदाता अपने बीच से लोगों को डिसाइड करेंगे और वो आदमी एसटी होना चाहिए भाई, अनुसूचित क्षेत्र है ना, तो अनुसूचित एक व्यक्ति होना चाहिए। और वो अब इसमें एक और क्लॉज आता है भाई, ऐसे नहीं है मान लो एसटी क्षेत्र है, उसी घर किसी कोई गांव का सगा आ गया, अब वो किसी दूसरे के यहाँ मेहमान आया है, वो बोल रहा है कि उसको अध्यक्ष नहीं बना सकता, उसी ग्राम सभा का होना चाहिए। क्या बोला, उसी ग्राम सभा का होना चाहिए। मतलब जिस ग्राम पंचायत में वोटर आईडी होगा जिस आदमी का, वहीं उसी समय पे निर्वाचित किया जाएगा, वो आदमी क्या करेगा, बैठक की अध्यक्षता। ये पेपर में भी दस बार पूछा हुआ प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। याद रखना, सर्वाधिक वरिष्ठ नागरिक, डोकरा हो ढाकरा हो कोई मतलब नहीं होता, वरिष्ठतम नाम का कोई चीज नहीं होता। वहां ये देखा जाता है पब्लिक किसको चुन रही है, जिसको पब्लिक चुना भैया वही हीरो रहेगा, वही उस टाइम पे अध्यक्ष बनेगा। क्लियर? आगे बढ़े क्या, <coughs> चलते हैं। ग्राम सभा की बैठक के संदर्भ में कौन सी तिथि असंबद्ध है? ये आपको बोला क्या था मैं कि ये जो <coughs> ग्राम सभा होता है, ग्राम सभा में आपके लिए प्रत्येक तीन माह में एक बैठक अनिवार्य होता है क्या?
अब आपको ये छह तिथि याद रखना है कि कौन कौन से तिथि पे होता है। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या, एक, दो, तीन और चार। मैं तो ऐसे याद रखता हूँ भैया, एक, दो, तीन, चार। पहले याद रखना पहली महीना जनवरी, उसके बाद याद रखना है चौथा, तो चौथा महीना क्या आता है आपके लिए, अप्रैल। तो आपको दो तिथि याद होना चाहिए, छह तिथि जब तक आपको रटाएगा नहीं तब तक काम नहीं बनेगा आपका। क्लियर जी? उसके बाद याद रखना कौन, महात्मा गांधी, दो अक्टूबर। <coughs> अब ये दो को उल्टा कर दो ऐसे, आपको याद रखना है क्या बीस, लेकिन बीस क्या होता है वो अगस्त, पंद्रह अगस्त ना, तो अक्टूबर गांधी जी और हमारा आज़ादी दोनों एक दूसरे जुड़ा हुआ है, तो आपको याद रखना है बीस अगस्त, आपको याद रखना है दो अक्टूबर। उसके बाद आपको एकदम <clears throat> गर्मी कब पड़ता है, जून में, तो जू से याद रखना है जून और ना से याद रखना है नवंबर, नवंबर, नवंबर ये वह है, ठीक है भाई, ये नवंबर। तो इसमें क्या होगा, <clears throat> अपने बीच से सब डिसाइड करेंगे, जो निर्णय लेंगे कि फलाना तारीख को बैठेंगे, तो इसका तिथि निर्धारित नहीं है। जैसे आपके लिए तेईस जनवरी को फिक्स है कि हर आपके लिए जितने मतदाता होंगे ग्राम पंचायत के एक जगह बैठेंगे, तो वो है तेईस जनवरी, चौदह अप्रैल, बीस अगस्त और दो अक्टूबर। आपके लिए जो जून है और नवंबर है, इसमें लोग डिसाइड करेंगे कि इनको कब बैठना है, तो जिस दिन डिसाइड होगा उसी दिन बैठेंगे। क्लियर जी? तो आपको याद रखना है क्या, तेईस जनवरी सही है, चौदह अप्रैल सही है, बीस अगस्त सही है, और ये नवंबर नहीं है भाई, ये है अक्टूबर। क्लियर जी? तो ये ऑप्शन आपके लिए गलत था कि कौन सी तिथि असंबद्ध है या गलत है, तो यही तिथि है, इसके जगह आएगा दो अक्टूबर। उसके बाद याद रखना क्या, आपके लिए पांचवा और आपके लिए छठवा, एक आपके <coughs> आएगा जून, उसके बाद आएगा आपके लिए क्या, नवंबर। तो आपके लिए छह तिथि है जिसमें ग्राम सभा बैठक करती है। क्लियर जी? देखिए <coughs> आपके लिए केवल एक वीडियो में ग्राम पंचायत को, नगर निगम को, नगर पालिका निगम को, नगर पंचायत को समझना एकदम आसान नहीं है। आपके लिए अपन क्या करेंगे, एक वीडियो में तो चीज़ें कंप्लीट नहीं हो पाएगी, तो अपन दूसरा और तीसरा वीडियो भी बनाने का प्रयास करेंगे ताकि आप चीज़ों को बेहतर ढंग से समझ पाए और पेपर में बना पाए। क्योंकि आप जब बनेंगे तब हम बढ़ेंगे भाई, क्योंकि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास। क्लियर जी? तो आप निरंतर पढ़ते रहिए, निरंतर बढ़ते रहिए। तब तक के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।